Hello all my dear student, welcome to बेटा our application and YouTube channel Hemal sir. बेटा आप सबका तहे दिल से स्वागत है। बेटा ऑलरेडी चैप्टर नंबर वन हमने ख़त्म कर दिया था, जो कि था कंपनी अकाउंट, जो बेसिकली मैंने बताया था ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के ऊपर जो चैप्टर था इशू ऑफ शेयर करके चैप्टर नंबर एट है। सेम टू सेम वही चैप्टर था, बस खाली कुछ एक दो एंट्री नया था, जैसे वहाँ पर बैलेंस शीट बनाने का दिया गया था, बाकी तो ऑलमोस्ट सारी चीज़ें थी। उसके बाद हमने लास्ट चैप्टर किया था जो कि प्रॉफिट प्रायोरिटी टू इनकॉर्पोरेशन, वो भी हमने ख़त्म कर दिया था। आज हम करेंगे sir issue of debenture, sir और रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर कराई बेटा कराऊंगा, don't worry. आज हम करेंगे Issue of Debenture, जे सेम टू सेम बेटा। पहला चैप्टर था company account issue of share, मतलब कंपनी अकाउंट वही इशू ऑफ शेयर, वही यहाँ पर है issue of debenture, A to Z सारी चीजें सेम है। सर सबसे पहले डिबेंचर होता क्या है, देखो कंपनी है, कंपनी को कंपनी को पैसे की जरूरत है, तो कंपनी क्या करेगी, हम मार्केट में क्या निकालेगी, शेयर निकालेगी, शेयर निकालेगी, शेयर निकालेगी तो मतलब वो लोग अल्टीमेटली क्या हो गए, कंपनी के ओनर हो गए। कंपनी बोलेगी नहीं अपने को ऐसा नहीं चाहिए, वो तो गले पे बोझ हो जाएगा कि अपने कंपनी के ओनर हो गए, तो उसको बहुत सारी प्रायोरिटी देनी पड़ेगी, वोटिंग राइट्स वगैरह होते हैं। काम करते मेरे को और पैसे की ज़रूरत है, पर मैं एज अ मेरे को शेयर नहीं बेचना है, मैं कैसे निकालूंगा, कंपनी से लोन लेना। अभी जैसे लोन, अभी कंपनी है, जैसे अगर बैंक के पास लोन लेने जाएगी तो बैंक की भी बहुत सारी फॉर्मेलिटी होती है। बैंक बोलेगा ये कागज लाओ, कंपनी का मतलब बोलेगा पूरा चिट्ठा मांग लेगा ये लाओ, तो कंपनी क्या करेगी, डिबेंचर निकालती है। डिबेंचर मतलब एज अ टाइप का लोन, मेरे को अगर किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना है, चलो उसका शेयर नहीं तो उसके डिबेंचर में मैं पैसा लगा दूंगा। पर डिबेंचर का एडवांटेजेस क्या है, आपको फिक्स रेट ऑफ क्या मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा, डिविडेंड नहीं मिलता है। डिविडेंड किस में मिलता है, इक्विटी शेयर में मिलता है। यहाँ पर फिक्स रेट ऑफ क्या मिलेगा आपको, इंटरेस्ट मिलेगा। और मेन चीज़ क्या है, जब भी बिजनेस बंद होगा तो सबसे पहला पैसा किसको दिया जाएगा, डिबेंचर। उसके बाद पैसा बचेगा तो इक्विटी शेयर होल्डर को दिया जाएगा। तो बेटा यहाँ पर सबसे पहले मीनिंग पढ़ते, उसके बाद हम डिस्टिंग बिटवीन पढ़ते कि बेटा शेयर और डिबेंचर का डिस्टिंग बिटवीन, उसके बाद कितने टाइप के डिबेंचर होते हैं सब करेंगे। और नेक्स्ट लेक्चर में हम इसकी जनरल एंट्री करेंगे। थर्ड लेक्चर से क्या करेंगे, सम की शुरुआत कर देंगे। सबसे पहले meaning, in addition to the fund raise by the issue of share, company have to be क्या लिखा है, borrow large amount of money. Fund raise होगा कैसे, इशू ऑफ शेयर होगा तो कंपनी हैव टू बोरो, क्या करेगा, लार्ज अमाउंट ऑफ मनी, बहुत सारा पैसा चाहिए। It may not be possible for a few lender to meet such a loan requirement. बहुत मतलब अगर तीन चार लोगों से अगर लेंडर जो पैसा देते रहेगा उससे रिक्वायरमेंट पूरी नहीं होगी, तो कंपनी क्या करेगी, hence the corporate loan may be the क्या लिखा है, divided into the many units called debenture. ये जो कॉर्पोरेट लोन होगा उसको मैनी बहुत सारे छोटे छोटे यूनिट में डिवाइड कर देंगे, उसको बोला जाएगा डिविडेंड। मतलब किसी को पचास रुपया भी इन्वेस्ट करना है तो भी करो, पाँच सौ करना है तो भी करो, पाँच लाख करना है तो भी करो, पाँच करोड़ करना है तो भी करो। सर कितने की, बहुत करोड़ों की रिक्वायरमेंट रहेगी।
The debenture can be issue to the large number of person, बहुत सारे लोगों को दिया जाएगा, जैसे मैंने बताया था। A person who purchase debenture is called debenture holder. जिसने भी ये खरीदा रहेगा, जैसे शेयर जिसने खरीदा रहेगा उसको क्या बोला जाता है, share holder. Same as a debenture, debenture जिसने खरीदा उसको क्या बोला जाएगा सर, डिबेंचर होल्डर बोला जाएगा। The company issue each debenture holder to debenture certificate under is under its seal of acknowledgement of the loan, acknowledgement of loan के तौर पे दिया जाएगा। मतलब समझ में आ रहा है, कंपनी क्या करेगी, जिस जिसने मेरा डिबेंचर होल्डर है उसको क्या करेगी, एक सर्टिफिकेट देगी। जैसे आपने देखा रहेगा शेयर खरीदा तो शेयर सर्टिफिकेट दिया जाता है, यहाँ पर कौन सा सर्टिफिकेट दिया जाएगा, डिबेंचर सर्टिफिकेट दिया है। क्यों एक्नॉलेजमेंट, एक्नॉलेजमेंट का मतलब क्या होता है कि आपको एक प्रॉपर रिकॉर्ड रहेगा कि तुमने इतने डिबेंचर खरीदे के ये रेट के हिसाब से आपको क्या मिलेगा, उस पर इंटरेस्ट वगैरह मिल जाएगा। डिस्टिंग बिटवीन पढ़ लेते हैं। सबसे पहले शेयर क्या होता है, कैपिटल होता है, डिबेंचर क्या होता है, लोन होता है। Share is a part of own capital. Share क्या होता है, कंपनी का खुद का कैपिटल होता है, खुद का इन्वेस्टमेंट। आप अगर किसी कंपनी का शेयर खरीद लोगे तो आप उस कंपनी के मालिक हो गए, पर डिबेंचर खरीदोगे तो इसका मतलब मालिक नहीं होगे। आपको क्या किया, आपने उस कंपनी को लोन दिया, तो डिबेंचर इज अ लोन, आपने उस कंपनी को क्या दिया है, लोन दिया। अभी यहाँ पर आते हैं रिवर्ड फॉर इन्वेस्टमेंट। अभी देखो जाहिर सी बात है, आप कंपनी के शेयर क्यों खरीदोगे, कुछ रिटर्न में मिलेगा तो ही खरीद, खाली ओनर बनने के लिए कौन खरीदने वाला नहीं है। डिबेंचर भी क्यों दोगे, किसी को पैसा बदले में कुछ मिलेगा तो। जैसे आप किसी भी कंपनी के शेयर खरीदोगे, कोई भी एक्स वाई जेड कंपनी के शेयर खरीद, बदले में आपको क्या मिलता है, डिविडेंड मिलता है। Dividend is a type of profit. Company को जितना भी प्रॉफिट होगा, सर्टन परसेंटेज कंपनी क्या करेगी, जितने भी अपने शेयर होल्डर है सबको क्या कर देगी, दे देगी। तो यहाँ पर reward is a part of a dividend, मतलब कंपनी को प्रॉफिट हुआ, share equity share preference company क्या करेगी, सभी को क्या करेगी, वो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट कर देगी। यहाँ पर क्या होगा, reward is the payment of interest. यहाँ पर कंपनी क्या करेगी, सभी जिसने भी डिविडेंड मेरे को पैसा लगाया रहेगा सभी को क्या दे देगी, इंटरेस्ट दे देगी। यहाँ पर क्या देगी सर, डिविडेंड देगी, यहाँ पर क्या देगी, इंटरेस्ट देगी। पर याद रखने वाली बात है, कंपनी को प्रॉफिट होगा तो ही कंपनी क्या करेगी सर, डिविडेंड देगी। कंपनी को अगर प्रॉफिट होगा तो ही कंपनी क्या पे कर पाएगी, डिविडेंड पे कर पाएगी। प्रॉफिट हुआ तो डिविडेंड पे करेगी। अगर सर प्रॉफिट नहीं हुआ, प्रॉफिट ना हो पर नो प्रॉफिट, तो नो प्रॉफिट हुआ तो यहाँ पर क्या आएगा, नो डिविडेंड। प्रॉफिट नहीं हुआ तो डिविडेंड मिलेगा नहीं। पर यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, प्रॉफिट हुआ तो भी इंटरेस्ट देना पड़ेगा, नो प्रॉफिट हुआ तो भी आपको क्या देना पड़ेगा, इंटरेस्ट कंपलसरी पे करना होगा। जैसे आपको बोला रहेगा नाइन परसेंट, तो नाइन परसेंट के हिसाब से आपको क्या देना पड़ेगा सर, इंटरेस्ट देना पड़ेगा।
फ्लक्चुएशन इन द रेट, जैसे मैंने बताया the rate of dividend may be the vary from year to year. यहाँ पर क्या होगा, जितना प्रॉफिट होगा उतने हिसाब से डिविडेंड, मतलब ये क्या होगा, इसका रेट फ्लक्चुएशन होता रहेगा। पर यहाँ पर ऐसा नहीं है, कंपनी ने बोला नाइन परसेंट तो नाइन परसेंट के हिसाब से फिक्स अपने को क्या देना पड़ेगा सर, उसको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। The rate of interest is क्या रहेगा, फिक्स रहेगा। अभी यहाँ पर चेंज इन अप्रोप्रिएशन, जैसे payment of dividend is a क्या लिखा है, appropriation out of the profit. जो प्रॉफिट होगा उसमें से क्या दिया जाएगा, डिविडेंड दिया जाएगा। Dividend can not be paid if there is a no profit. वही बोला ना, अगर प्रॉफिट नहीं होगा तो डिविडेंड पे किया जाएगा नहीं। पर यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा, payment of interest is change charge against the profit and the क्या लिखा interest, it is to be paid even if there is a no profit. कुछ भी हुआ नहीं तो भी तो तेरे को इंटरेस्ट मेरे को पे करना ही पड़ेगा। समझ में आ रहा है बेटा दोनों में डिफरेंस क्या है? यहाँ पर क्या होगा, प्रॉफिट होगा तो हम डिविडेंड देंगे, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं, प्रॉफिट नहीं भी हुआ तो भी अपने को क्या देना पड़ेगा, इंटरेस्ट दिया दिया जाएगा। Priority as to payment, priority किसको दिया गया, सबसे पहले प्रायोरिटी किसको दिया जाता है सर, डिबेंचर, उसके बाद किसको दिया जाएगा सर, शेयर को। अभी कंपनी बंद होगी तो भी फर्स्ट प्रायोरिटी किसको दिया जाएगा सर, डिबेंचर, सेकंड प्रायोरिटी किसको दिया जाएगा सर, इक्विटी शेयर होल्डर या तो शेयर होल्डर को दिया जाएगा। Priority as a payment, payment of dividend get no priority over the payment of interest. Clear है, कोई प्रायोरिटी नहीं कि आपको पेमेंट ऑफ डिविडेंड मिलेगा, payment of dividend get no priority over the payment of interest. Clear है, सबसे पहली प्रायोरिटी किसको, payment of interest get a priority over the payment of dividend. Payment of interest को सबसे पहली प्रायोरिटी दी जाएगी, पेमेंट ऑफ डिविडेंड को बाद में प्रायोरिटी दी जाएगी। अभी देखो, priority as a repayment of wind up, payment of share capital made after the repayment of debenture. सारे डिबेंचर को पैसा दे दिया, उसके बाद शेयर को पैसा दिया जाएगा। यहाँ पर देखो वही बोला, payment of debenture is made before, पहले, before the payment of the share. सबसे पहले इसको देने के पहले सबसे पहले डिबेंचर को देना पड़ेगा। Secured by change, share is a not secured by any change charges. यहाँ पर कोई भी सिक्योर्ड नहीं है बेटा। और यहाँ पर आता है बेटा ये सिक्योर्ड होता है, नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर रिडीमेबल और आफ्टर द क्या लिखा eighteen month are secured by charge. मतलब क्या हो गया, अठारह महीने के बाद ये क्या हो जाएगा, सिक्योर्ड हो जाएगा। यहाँ पर ऐसा नहीं है कंपनी डूब गई तो तुम्हारे शेयर भी डूब गए, अपने को कुछ मिलेगा नहीं, तुम केस भी कुछ कर सकते हो। यहाँ पर केस कर सकते हो, भाई मैंने इस कंपनी में पैसा लगाया था, अठारह महीना हो गया, मेरा सिक्योर्ड था तो भी मेरा पैसा क्यों नहीं मिला, देना पड़ेगा। इशू एट अ डिस्काउंट, देखो share never be issue at a discount, आपने हमने पढ़ा रहेगा शेयर कैपिटल वगैरह चैप्टर चैप्टर नंबर, शेयर कभी भी डिस्काउंट पे इशू नहीं किया जाएगा। The section 53 prohibited issue can share be issue of a share at a discount, discount पे दिया नहीं जाएगा। No restriction is to be impose on the issue of discount Debenture at a discount, debenture को डिस्काउंट पे नो, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तुम दे सकते हो, बेधड़क दे हो, डिस्काउंट पे चलेगा, यहाँ पर दे सकते नहीं है। क्लियर है। Restriction on the purchase of company, अभी देखो कोई भी शेयर है, कंपनी का कुछ रिस्ट्रिक्शन होता है, जैसे कंपनी 25% ही अपना क्या कर सकती है, परचेस कर सकती है, उसके भी बहुत सारे लॉ वगैरह आगे हम करेंगे रिडम्पशन वाले चैप्टर में। यहाँ पर क्या section 86 impose on a restriction on the purchase of share by the company, buy back करने के लिए कुछ पॉलिसी वगैरह होती है, यहाँ पर कोई पॉलिसी नहीं है। No restriction impose on the purchase of debenture by the company, यहाँ पर कोई भी रिस्ट्रिक्शन वगैरह नहीं है। वोटिंग राइट्स, इक्विटी शेयर को क्या दिया जाएगा, वोटिंग राइट्स, यहाँ पर no voting rights, debenture holder को नो है वो वोटिंग राइट्स। Clear. Redemption, equity share can not be redeem during the life time of the company, किसको भी क्या रिडम्पशन मतलब वापिस कर सकते नहीं, इसमें क्या कर सकते हैं, debenture are to be redeem during the life time of the company. Clear है, कर सकते हैं बेटा। Convertible, equity share never be convertible, ये convertible, debenture can be convertible हो सकता है। Trust deed, share is a trust deed is a not a required to have exist, मतलब क्या हो रहा है सर, एग्जीक्यूट मतलब अगर किसी भी कंपनी के शेयर खरीदना है तुम बेझिझक खरीदोगे, क्यों, तुमको पता है कंपनी अच्छी चल रही है तो खरीदोगे। यहाँ पर क्या होता है, trust deed, debenture trust deed is required to be क्या क्या एग्जीक्यूट, मतलब आपको भरोसा रहेगा तो ही आप दोगे ना किसी को पैसा। यहाँ पर ऐसा नहीं, भरोसा नहीं रहेगा तो भी हम दे देते। जैसे बहुत सारे मेरे दोस्त लोग देखे, कोई भी कंपनी में शेयर लगा देंगे, कोई भी कंपनी में शेयर लगा देंगे, बेधड़क लगा देंगे, देखेंगे नहीं कंपनी क्या करती है, कुछ नहीं करती, बस नाम सुना हाँ लगा दिया। यहाँ पर ऐसा नहीं होता, यहाँ पर देखेंगे कंपनी पैसा दे पाएगी, ये दे पाएगी तो ही ना। आप मैं बोलूँ आपको, आप मेरे को दस हज़ार रुपया दो, आप दोगे नहीं दोगे, ट्रस्ट डीड ना। पर अगर टाटा की कंपनी में बोलेगा दस हज़ार रुपया लगा दो, लगा दोगे, क्यों, यहाँ पर ट्रस्ट आता है। यहाँ पर ट्रस्ट डीड क्या लिखा है, रिक्वायर्ड, यहाँ पर ट्रस्ट डीड रहेगा तो ही कंपनी में क्या कर सकते, पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। अभी यहाँ पर आता है types of debenture, debenture are classify in the following, classify on the basis of, सबसे पहला है सिक्योरिटी। सिक्योरिटी में दो आता है बेटा, सिक्योर्ड डिबेंचर, अनसिक्योर्ड डिबेंचर, उसके बाद आता है ट्रांसफरेबल, ट्रांसफरेबल डिबेंचर मतलब कन्वर्टेबल, नॉन कन्वर्टेबल, रिडम्पशन मतलब रिडीमेबल, नॉन रिडीमेबल। सबसे पहले पढ़ते हैं बेटा ए, मतलब ये आते हैं on the basis of security. Secure debenture इसमें आते हैं अनसिक्योर्ड, इसमें भी दो आते हैं, फिक्स आते हैं, फ्लोटिंग आते हैं, वो सब करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो सब मैंने निकाल दिया है, क्योंकि ज़्यादा डिटेल में पढ़ना नहीं है अपने को। सिक्योर्ड डिबेंचर क्या बोल रहे हैं, this debenture are secured by a change charge on the क्या लिखा है, असेट्स ऑफ द कंपनी. क्या होता है, सिक्योर्ड होता है मतलब तुमको गारंटीड पैसा मिलेगा। द डिबेंचर होल्डर है वो टू क्या लिखा है, राइट्स टू भी क्या लिखा है, रिकवर और the outstanding loan and the क्या लिखा है, interest out of such a charge of assets. मतलब क्या हो रहा है, सारा इसमें पैसा सिक्योर्ड होता है। आप कहीं पे उसने कंपनी ने अपना कुछ असेट्स गिरवी रख के दिया, मतलब सब कुछ पैसा यहाँ पर सिक्योर्ड होता है, तुम्हारा पैसा कोई लेके भागने वाला नहीं है। The company have enter into the agreement with the क्या लिखा है, डिबेंचर होल्डर, मतलब कंपनी क्या करेगी, डिबेंचर होल्डर मतलब जिसने पैसा लगाया उसके साथ एग्रीमेंट करेगी, उसको बोला जाता है मोर्टगेज डीड। मतलब क्या होता है, कंपनी ने एज अ सिक्योरिटी के तौर पे अपना क्या दिया रहेगा सर, असेट्स हमने क्या किया रहेगा, असेट्स के तौर पे रखा रहेगा। Hence such a debenture are called, मतलब सिक्योर डिबेंचर को क्या बोला जाएगा, मोर्टगेज डिबेंचर बोला जाएगा। क्लियर है बेटा, डन। अभी आते हैं unsecured debenture. This debenture are not secured against any assets of the company. In case of wind up of the company, debenture holding, debenture holder holding unsecured debenture are trust treated as a क्या लिखा, अनसिक्योर्ड क्रेडिटर। मतलब इसमें कोई पैसा मिलने का कोई गारंटी नहीं है, कंपनी डूब गई तुम्हारा पैसा गया। If the company is solvent, solvent का मतलब होता है उसके पास पैसा, able to pay his all the life debts, they will be क्या लिखा, रिसीव देयर फुल ड्यू। हो सकता है कंपनी सॉल्वेंट, आपको पूरा पैसा मिल जाएगा। If the company are insolvent, company insolvent है तो they will recover only the part of the due, मतलब आपको कुछ ही पैसा मिला जाएगा। क्लियर है। Pro rata basis such a debenture are called as a simple और मार्केट डिबेंचर बोला जाएगा। समझ में? सिक्योर्ड का मतलब होता है आपका पैसा मिलेगा ही मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा, यहाँ पर कोई भरोसा नहीं है। On the basis of transferability, registered debenture और बैरर डिबेंचर। रजिस्टर का मतलब आपको ये कंपनी का नाम पे आपका नाम रजिस्टर रहेगा कि भाई ने पैसा लगा है, सब कुछ रजिस्टर रहेगा। यहाँ पर बैरर मतलब ये डिबेंचर तुम लो, किसी और को दो, किसी और को दो, कंपनी को कोई फर्क नहीं पड़ता किसके पास, कंपनी को पता ही नहीं होगा। यहाँ पर आते हैं registered debenture. This debenture must be the क्या लिखा है, register with the company. The detail of issue and transfer of recorded on the register of the debenture holder kept by the क्या लिखा है company. This is the company known as क्या लिखा name of the person holding the debenture holder on a particular date. Interest is paid or to the person holding the debenture on the specified date with the interest fall due. कोई भी इंटरेस्ट बाकी रहेगा स्पेसिफाइड डेट को पे कर दीजिए, रजिस्टर में होता है। अनरजिस्टर मतलब क्या होता है, बैरर। बैरर का मतलब किसी के भी नाम पे होगा। This debenture did not to be registered with the company. Such a debenture are like to be like a currency note की तरह, किसी को भी दो किसी को भी लो। Currency note and can be transferred by the क्या लिखा है, मेयर डिलीवरी। uh, मतलब क्या हो रहा है, डिलीवरी का मतलब किसी को भी हम दे सकते हैं, किसी को भी ले सकते हैं। This transfer need not to be क्या लिखा है, register with the company. The company has क्या लिखा है, no record of the और डिबेंचर होल्डर। कंपनी के पास कोई भी रिकॉर्ड होता नहीं किसके पास डिबेंचर है। सर तो इंटरेस्ट कैसे दिया जाएगा, सर रिकॉर्ड नहीं है तो कंपनी इंटरेस्ट किसको पे करेगी अगर मैंने खरीदा। No aware of the name of the debenture holder as a no particular date. मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक कंपनी का अगर उस शेयर खरीदा रहेगा आपको बाकायदा एक कॉपी सबमिट करना पड़ेगा। The interest paid on the क्या लिखा है, person who submitted to the company the interest compound Interest com compounds attach of the debenture certificate. आपको क्या करना पड़ेगा, एक सर्टिफिकेट वगैरह इशू करना पड़ेगा। देखो मेरे पास डिबेंचर है, ये मेरा अकाउंट नंबर है, मेरे पे क्या करना है, इंटरेस्ट दे देना है। तो कंपनी आपके अकाउंट पे क्या करेगी, इंटरेस्ट दे देगी। On the basis of redemption, पहला आता है रिडीमेबल, इनरिडीमेबल। रिडीमेबल का मतलब कंपनी रिटर्न खरीद सकती है। This debenture are to be क्या लिखा है, रिडीमेबल, या तो इसको क्या बोला जाएगा, रीपेड। ऐसा क्या लिखा है, स्पेसिफाई फ्यूचर डेट, मतलब आपको बोला जाएगा इस दिन को आपको सारा पैसा दे दिया जाएगा, आपको इंटरेस्ट भी मिल जाएगा, अपन आपको उस टाइम पे आपको मिल जाएगा पैसा। मतलब the date of redemption is mention in the debenture certificate. मतलब रिडीम्पशन मतलब क्या, मैं आपको बोल रहा हूँ आप मुझे दस हज़ार दो, मैं आपको एक साल बाद ये तारीख को आपको आपका पैसा रिटर्न दे दूंगा ये इंटरेस्ट के साथ, तो उसका रिडीमेबल। यहाँ पर रिडीम मतलब आपको आपका पैसा मिलेगा नहीं, पर आपको इंटरेस्ट मिला मिलते रहेगा। This debenture are not to be देखा redeemable at all the logs of the company existing. There are जो क्या लिखा है, repaid only when the company are क्या लिखा है, वाइंड अप और लिक्विडेशन। कंपनी बंद हो गई या तो कंपनी घाटे में जा रही है तो ही आपको पैसा मिल जाएगा। आगे सम करेंगे बेटा, सम के पहले हम क्या करेंगे बेटा, एक स्पेशल वीडियो आपको मैं जर्नल एंट्री का बता दूंगा, क्यों अगर जर्नल एंट्री आएगी तो सारे सम सिंपल ही, और सम बहुत ही सिंपल है, टेंशन की बात नहीं, आप इजीली कर सकते हो। ठीक है बेटा, तो यहाँ पर अपना लेक्चर नंबर वन खत्म होता है, जहाँ पर हमने पढ़ा सबसे पहले क्या पढ़ा, मीनिंग पढ़ा डिबेंचर, उसके बाद हमने पढ़ा शेयर और डिबेंचर के बीच में डिस्टिंक्ट बिटवीन क्या है वो पढ़ा, उसके बाद टाइप्स पढ़े, कौन से कौन से टाइप था। पहला सा टाइप था इसके अंदर आप देखो जो तो ये आता है सिक्योर डिबेंचर, अनसिक्योर डिबेंचर किस में आता है, on the basis of security. उसके बाद आता है सर और ट्रांसफरेबिलिटी, यहाँ पर आता है रजिस्टर और यहाँ पर आता है बैरर, उसके बाद आता है रिडम्पशन। एक होता है रिडीमेबल, दूसरा होता है इररिडीमेबल डिबेंचर होता है बेटा। क्लियर एक्सपेक्ट करेंगे बेटा, यहाँ तक आपको समझ में आ गया रहेगा। कुछ भी डाउट रहेगा कमेंट में आप लिख दो, मैं ज़रूर से आपका क्या करूँगा, रिप्लाई दूंगा। Thank you so much, bye bye.